हरे ग्रिश्ण यह बात उन दिनों की है जब भारत में मुसलिम शाषन का पुर्ण प्रभाव था और हिंदूओं पर नाना प्रकार के मनमाने अत्याचियार किये जाते थे उस समय बहाबलपुर राज्य में एक राम नाम के नठिस्ट भक्त छिन को निवास करते थे उनका किराने का दुकान था वियापार में वे पुर्ण इमानदारी और सच्चाई का पालन किया करते थे वे सारा दिन भगवत भजन में लीन रहते थे केवल शाम को दो घंटे के लिए दुकान खोलते उनका यह दानिक नियम था परन्तु एक दिन एक मुसलमान ने यह नियम तोड़ने के लिए बाध करना चाहा वह प्राधकाल उनके पास आया और चाहता था कि उसी समय दुकान खोल कर कुछ सामान दे दिया जाए परन्तु छिनकु भग्त राम नाम का जाब कर रहे थे उसे शाम को आने के लिए कहा वह किसी प्रकार न माना और चिनकु वह भग्वान राम को भी भला बूरा कहने लगा चिनकु ने उससे केवल यही कहा कि किसी भी धर्म के आराध्य देव को इस प्रकार के अपशब्द नहीं कहने जाहिए यदि इस तरह के शब्द तुम्हारे पैगंबर और धर्म ग्रंथ के प्रति कहूं तो तुम्हें कैसा लगेगा यह सुनते ही मुसल्मान को अत्यंत क्रोधा गया और वह छिनकु भक्त को धमकिया देता हुआ चला गया उसने काजी के पास शिकायत की कि छिनकु ने हमारे पैगंबर को गालिया दी हैं उसे उचित दंड मिलना चाहिए नवाब बहाबलपूर छिनकु भक्त से भली भाती परीचीते थे और उनका व्यक्तिगत रूप से सम्मान किया करते थे नवाब ने चिनकु भक्त को यह कहलवा भेज दिया कि उसके उपर लगाये गए अभ्योग को वह बिल्कुल स्विकार ना करें परन्तु चिनकु भक्त के जीवन में असत्य भाशन का कोई अस्थान नहीं था उन्होंने जो शब्द उस मुसल्मान को कहे थे वही शब्द अदालत में दोहरा दिये काजी ने उन्हें संग सार का दंड दिया इस दंड का अभिप्राई यह था कि आते जाते व्यक्ति उन्हें पत्थर मारते रहें जब तक कि उनका शरीरांत न हो जाए एक खंभे में बांध कर लोग उन्हें पत्थर मारने लगे सारे शरीर में घाव ही घाव हो गय और रक्त की धारा बहने लगी परन्त शिनकु भक्त का स्री राम नाम का उच्चारन बंद नहीं हुआ शाम को उनके एक परिचित स्यानिक से यह दशा देखी नहीं गई तो उसने तलवार से उनका सिर काट दिया लोगों ने आश्चरे से देखा कि छिनकु के कटे हुए सिर से तो श्री राम नाम की ध्वनी हो ही रही थी काफी देर तक मिचले धड़ के भाग से भी के वश की बात नहीं महाभारत में वर्नित कथा के अनुसार तुलाधार नाम के एक बिना पढ़े लिखे परंतु इमांदार व्यापारी को बिना किसी मंद्र जब किये ऐसी अद्भुत सिध्या प्राप्त हुई थी कि उसने मुद्गल रिशी को उनकी साधना की समस्त गुप्त गति विध्यों के सूचना देकर चैकित कर दिया था सत्य निष्ठा को महर्शी पतंजली ने योगदर्शन में एक सिध्धि स्विकार किया है और यह माना है कि सत्य के पालंच से ही उतना आत्मिक बल अरजित किया जा सकता है वह व्यक्ति अद्भुत कारे करने की छमता वाला है साधक की शक्ति का परिचे इस तथ्य से जाना जा सकता है कि वह कितने अंशों में निर्भय है शक्ति हीन सदेव भय भीद रहता है जितना शक्ति का विकास होता चलता है उतना ही साधक निर्भय हो जाता है निर्भैता शक्ति का दूसरा नाम है उपरोक्त सभी गुण छिनकु भक्त में थे वह इमांदार, सत्य निष्ठा और निर्भै थे शरीर की सुरक्षा के लिए वह अपने सिध्धान्तों की बली नहीं देना चाहते थे नहीं उन्हें अपने शरीर से कोई मुह था झाल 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 झाल